Saturday outing में ये कोकोनट ट्री की ठंडी ठंडी हवा और धूल मिट्टी खाते हुए एंड bengaluru की ये ट्रैफिक से जूझते हुए हम लोग पहुंच गए फोरम मॉल। मॉल ज़्यादा बड़ा नहीं है तो हम लोग अपनी गति रखते हुए दो चक्कर लगा चुके हैं मॉल का। यहाँ पे हम लोग एस्केलेटर से उतरते हुए और हमें दिख गई बच्चों की ट्रेन, देखकर बचपन की याद आ गई। फिर हम लोग को दिखा डीकैथलॉन। अरे चलो नई दुकान खुली है, विंटर तो चली गई है बट फिर भी मैंने एक ले ली विंटर कैप, मुझे बहुत अच्छी लगी। और ये हम लोग बाकी कैप्स को भी जज करते हुए कि कौन सी लेनी है। और ये हम लोग नज़र घुमाते हुए बाकी सारी चीज़ों की तरफ। ये है शॉर्ट फॉर्म ऑफ डीकैथलॉन, मतलब दुकान छोटा है एंड कलेक्शंस कम है। उसके बाद हम लोग चले लॉयल मार्केट के अंदर एंड टूट पड़े बेकरी के दुकान पे। देखकर तो पूरी दुकान लेने का मन था बट अपने को कंट्रोल किया एंड एग पफ्स ले लिए। और ये देखिए आप भी अपनी भूख बढ़ाइए ये सब यमी और डिलीशियस चीज़ें देखकर। और जैसे ही एग पफ हम लोग को हाथ में मिला, ये हम लोग दौड़ते हुए एग्जिट की तरफ। वो है हम लोग की कार लाइन में लगी हुई। घर पहुंचते ही फटाफट एग पफ को मैंने माइक्रोवेव किया और ये माइक्रोवेव के अंदर डालते हुए, पहले तो समझ नहीं आया कि टाइमर कितना सेट करें, फिर कर दिया सेट एक मिनट के लिए। ज़्यादा माइक्रोवेव करते तो ये एग पफ से रोस्टेड पफ होके निकलता। और जैसे ही एग पफ गर्म हो गया, हम लोग उसी पे हल्ला बोल दिए। छुट्टी का दिन तो भाई अधूरा है एक कप कॉफ़ी के बिना। और ये बन रही है मेरी कॉफ़ी। तो हम लोग अभी कॉफ़ी एंजॉय करेंगे। एंड minivlog अगर अच्छा लगे तो please like, share and subscribe our channel.